OHD3 Plus Oral Drop जो की बनाये जाता है Indico Remedies Ltd. की दुवारा बनाये जाता है 150 रुपीज का ये 30 ml का ड्रॉप रहता है जो की ट्रीटमेंट करता है बहुत सारे केशिश में जैसे की इसको यूज के जाता है बन की Dempicency रहती है तब इसको यूज के जाता है बन विक होता है तब इसको यूज के जाता है और Immunity को Improve और बन की Health को Improve करने के लिए डॉक्टर प्रियाटिक डॉक्टर इसको Recommended करते है तो इस विडियो में मैं इसका यूजर्स, Benefit, Side-Pet, कैसे यूज होता है, ड्रग कैसे काम करेगा Safety Advice क्या रखने का है, डोज में सुझा तो कैसे लेने का है और इसका सब्स्ट्यूट कौन कौन सा Available है तो वो सब बाते इस विडियो में मैं सेयर करूँगा ताकि आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके तो ये विडियो केवल एंड केवल मेडिकल स्टूड़न और हेल्थ केर स्टूड़न के एजूकेशन परपस के लिए तो कोई भी मेडिशन से कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरू ले तो विडियो को हम स्टूड़ करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद OHD3 प्लस ओरल ड्रॉप चोकी बनाया जाता है इंडिको रेमेडी एल्टीडी के दुवारा बनाया जाता है 150 रुपिस का ये 30 ml का एक ओरल ड्रॉप रहता है जो कि ट्रीटमेंट करता है बहुत सारे केशिश में इसके अंदर विटामिन D3 है जो कि क्या करता है कि मैनेज करता है लो लेवल केलसियम और विटामिन D3 को उल्डी केंदर विटामिन D 3 बहुत अच्छे से ओप змय करता है केलसियम को जो फूर्ड के साथ कंजी chapters कंज्यूम करते हैं बहुत को स्ट्रॉण करते हैं उसके राज को इसको तो इसको हीन हायपो केलसियम in तो comment section में पूछ सकते हो otherwise जो description में email idea वहाँ पूछ सकते हो चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप visit कियो तो हमारे चैनल को जुरू subscribe करें साथ में जो bell icon है उसको दबाए ताकि जब भी मैं next video upload करूँ तो आप तक एक notification पहुच जाए तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में तब तक के लिए अपना ख्याल रखे